हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उपचार नुस्खे में। हम उपचार नुस्खे चैनल में रोजाना एक लेटेस्ट वीडियो अपलोड करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो उपचार नुस्खे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिले।
सावन में दिख जाएं ये 5 संकेत तो समझ लेना महादेव की बरसने वाली है कृपा। सावन का महीना भगवान भोलेनाथ का सबसे प्रिय माह है। इस बार सावन का महीना 14 जुलाई से शुरू हो रहा है, जिसका समापन 12 अगस्त को होगा। इस बार सावन में 4 सोमवार पड़ेंगे। हर कोई भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए इस माह विशेष पूजा आराधना और व्रत करते हैं। मान्यता है कि इस माह भगवान शिव और माता पार्वती धरती पर आते हैं। शास्त्रों में कहा गया है कि यदि श्रावण मास में आपको कुछ विशेष संकेत मिलते हैं तो समझना चाहिए कि आप पर भगवान शिव की विशेष कृपा होने वाली है। आज हम आपको कुछ ऐसे संकेतों के बारे में बताएंगे जिनका सावन माह में मिलना बहुत ही शुभ माना जाता है। शिव मंदिर की सीढ़ियां चढ़ना। स्वप्न शास्त्र अनुसार सावन के खास महीने में अगर आप सपने में मंदिर की सीढ़ियों को चढ़ते हैं तो ये अत्यंत शुभ संकेत होता है। इसके अलावा सपने में यदि शिव मंदिर, शिवलिंग या शिवालय दिखाई दे तो यह भी एक अच्छा संकेत माना जाता है। इसका अर्थ है कि आपको जल्द ही जीवन में सुख और शांति की प्राप्ति होने वाली है। सपने में शिव के दर्शन होना। मान्यता है कि यदि सावन के महीने में किसी जातक को सपने में भगवान शिव के दर्शन होते हैं तो यह संकेत बहुत ही शुभ माना जाता है। वहीं अगर भगवान शिव माता पार्वती के साथ आपको सपने में दिखाई दें तो स्वप्न शास्त्र अनुसार आप पर बहुत ही जल्द भगवान शिव की विशेष कृपा बरसने वाली है। ये आपकी कोई विशेष इच्छा पूरी होने का संकेत माना जाता है। गाय या नंदी दिखना। भगवान शिव को नंदी बेहद प्रिय हैं। शास्त्रों के अनुसार सावन के महीने में गाय या नंदीगण अर्थात बैल का दिखना भी बहुत ही शुभ माना जाता है। विशेषकर सावन सोमवार के दिन अगर आपको सुबह सुबह गाय या नंदी के दर्शन हो जाएं या फिर वे आपके द्वार पर आ जाएं तो एक शुभ संकेत होता है। इसका अर्थ है कि जल्द ही आपके घर में सुख समृद्धि आने वाली है। नाग के दर्शन होना। सावन के पवित्र महीने में काले नाग के दर्शन होना बहुत ही शुभ माना जाता है। यदि इस महीने आपको काले नाग के दर्शन हो जाते हैं तो समझिए कि जल्द ही आपकी उन्नति के द्वार खुलने वाले हैं और आप पर महादेव की असीम कृपा बरसने वाली है। नदी या समुद्र में तैरना। स्वप्न शास्त्र अनुसार सपने में यदि आप खुद को नदी या समुद्र में तैरते हुए देखते हैं तो इसे अच्छा संकेत माना जाता है। इसका अर्थ है कि आपको जीवन में किसी कार्य में सफलता मिलने वाली है, यानी आपके जीवन में अगर कोई मुश्किल है तो आप उस मुश्किल या बाधा को पार करने जा रहे हैं। ये सपना किसी समस्या से आपको मुक्ति मिलने का संकेत देता है।
फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारी पसंद आई हो तो आप उपचार नुस्खे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।